हाँ जी, तो कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी वीडियो। तो बहुत छोटी सी वीडियो है, पूरा ज़रूर देखिएगा। इस सब्जी को बनाने के लिए मैंने कढ़ाई में डाला है सरसों का ऑयल, उसमें डाल दिया सूखी लाल मिर्च, तेज़पत्ता और आधा चम्मच मेथी का दाना। जब वो तड़का पक गया तब डाला दो से तीन मीडियम साइज़ के प्याज को काट कर, और प्याज को हम हल्का गुलाबी होने तक पहले भूनेंगे। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ petha ki sabji. तो नॉर्मली तो हम पेठा को रेगुलर एक ही तरीके से बिना प्याज लहसुन वाली वो खट्टी मीठी सी सब्ज़ी बनाते हैं, पर आज मैंने इसे कुछ अलग तरीके से बनाया है। तो प्याज जब हल्का गुलाबी हो जाए तो पेठा डाल दिया है और उसे हम बीच बीच में ढक कर तीन चार मिनट के लिए पहले भून लेंगे। और जब पेठा थोड़ा सा भुन जाए तब उसमें डालेंगे हम दो चम्मच के करीब पिसा हुआ लहसुन और उसके साथ ही डाल देंगे सभी सूखे मसाले, धनिया का पाउडर, मिर्ची पाउडर, हल्दी और साथ ही स्वाद के अनुसार नमक भी। और और नमक डालने के बाद ही इसी समय पे हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी भी। इससे बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है इस सब्जी में। तो नमक मसाले डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करते हुए मसालों के साथ ही दो से तीन मिनट और भून लेंगे। तो ये बहुत ही अलग सी रेसिपी है petha ki sabji की। आप ज़रूर एक बार इस तरीके से बना करके देखिए। बहुत सिंपल पर बहुत टेस्टी सब्जी बनती है इस तरीके से। नॉर्मली जब हम पेठा की सिंपल सी सब्जी बनाते हैं तो एक बार इस अलग तरीके से भी बना कर देखिए। और जब मसाले और पेठा थोड़ा सा भुन जाए तब हम इसमें डाल देंगे दो कटा हुआ टमाटर और सब्जियों को फिर साथ में एक मिनट के लिए भून लेंगे। तो पेठा की खट्टी मीठी सब्जी से अलग ये पेठा की थोड़ी सी मसालेदार और रसदार सब्जी बनती है, जिसे आप रोटी, पराठे, चावल किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। और बहुत सिंपल सी रेसिपी बहुत जल्दी बन जाती है। तो पेठा, मसाले सभी चीज़ों को भूनने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डालकर एक बार मिक्स करेंगे और फिर ग्रेवी के लिए हमें जितना पानी चाहिए उतना हम इसमें पानी डाल देंगे और साथ ही डाल देंगे बिल्कुल चुटकी भर ही गरम मसाला। तो सभी चीज़ों को डालने के बाद मिक्स करेंगे और पानी और गरम मसाला डालने के बाद ढक कर बस दो से तीन मिनट और हम पकाएंगे। तो कई जगह तो इसे पेठा कहा जाता है, कहीं लाल कद्दू कहा जाता है, हमारे यहाँ इसे कोहड़ा या कदीमा कहते हैं। तो जो भी कहते हो, पर सब्ज़ी इसकी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। एक बार ज़रूर आप इस तरीके से बना कर देखिए। और रेडी हो गई है हमारी ये बहुत ही चटपटी मज़ेदार सी सब्ज़ी, जो कि एकदम सिंपल तरीके से झटपट से बन जाती है। और ये थोड़ी सी ग्रेवी वाली मैंने इसे सब्ज़ी बनाई है, तो इसे आप चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी, पूरी, पराठे, किसी भी चीज़ के साथ खाइए। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी और बहुत ही आसान सी ये रेसिपी है। रेसिपी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो रोज़ अलग अलग नई रेसिपी वीडियो के लिए। तो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।